किसान भाइयों, आप सब इस परेशानी से भली भांति वाकिफ होंगे, क्योंकि पूरे उत्तर प्रदेश में कहीं ऐसी जगह नहीं है जहाँ ये परेशानी अब ना हो। किसान साथियों, मैं बात कर रहा हूँ इन आवारा पशुओं की। इनसे किसान इतने परेशान हो चुके हैं कि लगता है आने वाले समय में ये किसानों को खेती करना भुला देंगे। गवर्नमेंट के सारे काम बढ़िया रहे, बिजली विभाग में भी, सड़क में भी, पानी हर चीज़ में अच्छा कर रही है गवर्नमेंट, लेकिन ये फैसला इतना गलत हो चुका है क्योंकि यूपी में 90 परसेंट किसान हैं। सबका जो रोज़गार है वो खेती से जुड़ा हुआ है, लेकिन इन्होंने इतनी ज़्यादा दिक्कत पैदा कर दी है अब कि अब बर्दाश्त के बाहर हो चुकी है। किसान साथियों, मैं अपनी बताऊं आपको, हमने जो गेहूं बो रखे हैं अगेते, उसमें सारी सारी रात हम पहरा दे के भी छिक लिए, लेकिन छोटे छोटे जो आवारा पशु हैं वो उसमें लगे हुए हैं और हम इतने परेशान हो लिए कि उसका कोई इलाज नहीं, तारबंदी हर काम करके थक लिए, लेकिन उसका कोई भी सोल्यूशन नहीं निकल रहा। इसमें कुछ बुद्धिजीवी लोग ये भी कहते हैं कि नहीं, इन्हें क्यों छोड़ते हो आप, और हम ही तो छोड़ते हैं, इन्हें पालो। ये बिल्कुल असंभव है। आज ना तो इतने लोग हैं घरों में लोगों के करने वाले, ना ही इतना चारा है कि इनका पेट भरा जा सके। वैसे ही किसान इतना परेशान है लेबर से, हर चीज़ से, उनके सिर पे ये और बांध दिए और इनसे डर इतना लगता है कि ये किसी भी वक्त हमला भी कर सकते हैं। ये आवारा पशु इतने शक्तिशाली और तगड़े हो चुके हैं कि इनसे डर भी लगता है। रात को सब लोग तो सोते हैं अपनी रजाइयों में इतनी ठंड में, और किसान जिसने गेहूं बो रखे वे सारे के सारे अपने खेतों में पहरे देते हैं। वे देखिए इस तरफ यहाँ वो किसान नहीं है जिसका ये खेत है, सारा का सारा खा दिया दो घंटे में ही, ख़त्म कर दिया बिल्कुल। और वे वे लोग वहाँ दूर खड़े होकर पहरा दे रहे हैं कि हमारे खेत में ना बढ़ जा। तार ये देखिए चारों तरफ तार बंदी है, लेकिन इसका कोई फ़ायदा कुछ नहीं होने वाला। इन पशुओं के सामने तारों की या दीवार की भी मैं कोई औकात नहीं समझता, एक सेकंड में तोड़ के फेंक देते हैं। ये देखिए सड़क पर टक्कर बजा रहा बिजार, इसके पास भी कोई आ नहीं सकता। और कुछ घटनाएं ऐसी भी हुई हैं जहां इन्होंने हमले भी कर दिए। तो एक चीज़ और मैं बताऊं, जिस चीज़ की गति जैसे लिखी हुई है उसको कोई नहीं रोक सकता। ना तो बुच्चड़ खाने बंद हुए, बल्कि उनकी ओर चांदी कटी है, और ना ही जो जानवर है उनका कटना बंद हुआ। कुछ नहीं फर्क पड़ा, सिर्फ फर्क पर क्या पड़ा कि किसान परेशान हो गए। और आने वाले समय में यह दिक्कत इतना विकराल रूप ले लेगी कि इस गवर्नमेंट को ना गिरा दे या समस्या। इतना ज़्यादा दिक्कत में किसान पहुंच चुके हैं, बहुत ज़्यादा परेशानी इन आवारा पशुओं ने पैदा कर दी। अब जिसके खेत में भी रात में ये पहुंच जाते हैं, ये तो सात आठ ही हैं, मैंने यहाँ तक भी देखा बीस बीस पच्चीस पच्चीस बिजार एक बार खेत में घुस जाते हैं और सारा का सारा खेत बर्बाद कर देते हैं। अभी पिछली साल की मैं एक और घटना बताऊं, किसान की कितने परेशान हैं कि पिछले वर्ष कर्नाटक का मामला था, वहाँ किसी के खेत में हाथी घुसते थे रोज आके। उन्होंने वहाँ पटाखे रख दिए कि भाई हाथी का पैर आएगा तो वे पटाखे पटकेंगे और हाथी नहीं आने के भाग जाएँगे। अब वो गलती से पटाखा हथनी खा गई और उसका मुँह जो है फट गया, वह मर गई। आज तक वो बेचारे जेल में पड़े हुए हैं, पूरे देश में इसका बहिष्कार हुआ, लेकिन उन किसानों से पूछो जो बच्चे की तरह अपनी फ़सल को पालते हैं, जिनका नुकसान होता है उन्हें नहीं पता। किसान की कितनी मेहनत की गट्टों की कमाई रहती है और ये एक मिनट में ख़राब कर देते हैं। तो भाई इस पर बहुत विचार करने की ज़रूरत है। हालाँकि ये मामला ऐसा हो गया कि अब ना सरकार इससे पीछे हट सकती और ना ही इसमें कुछ कर सकती, ये तो गले में गल गया। इसीलिए योगी सरकार का ये बहुत गलत फैसला रहा, बहुत ही गलत। ये देखो दो एक घंटे में ही सारा का सारा खेत इस बेचारे किसान का ख़त्म कर दिया। अब वो आके यहाँ मत्था पकड़ के बैठ जाएगा, कोई सुनने वाला है नहीं। देखे यो आ गया बेचारा जो है, अब भाग रहा है इनके पीछे। बताओ अब इन्हें भगा देगा, एक घंटे बाद ये फिर आओगे। ये देखो, और ये मुझे भी गाली देगा, नू कहेगा यहाँ खड़ा हुआ वीडियो बना रहा, भगा ही नहीं गए ये। किसान बहुत परेशान है इस समस्या से, वाकई में ही बहुत ही दिक्कत, बहुत ही परेशानी में किसान पड़ गए इस बीमारी से। बिल्कुल पता नहीं कैसे निजात पाया जाएगा। हर साल ये बढ़ते जा रहे, घटने का तो नाम नहीं। देखो रास्ता रोक दिया, उंगे के उंगे रुक गए लोग, इधर के इधर रुक गए, सांड खड़े दो बीच में। ये भी डर है कि कहीं जो है टक्कर ना मार दे किसी के, धड़ूक मार रहे पूरी। तो किसान भाइयों, अब हमारे पास बेचारे किसान भी आ गए जिनका ये सारा खेत दो घंटे में ख़त्म कर दिया सरसों का। इनके भी विचार ले लो। अब आप अपना एक तो परिचय दो जी थोड़ा सा, कौन सा गांव है आपका, नाम बताओ।
कुलदीप त्यागी, गांव सटेड़ी, ब्लॉक बुढ़ाना, डिस्ट्रिक्ट मुजफ्फरनगर।
गांव से ये आपके खेत में बिजार बढ़ रहे थे, कितना परेशान है आप?
हम्म।
क्योंकि गोरे में ही मुझे लग रहा है आपके सारे खेत हैं,
गोरे में ही है, गेहूं भी खा दिए इन्होंने, ये सारी बरसी खा दी।
सारे खा दिए ना। देखो गवर्नमेंट का काम तो अच्छा रहा, लेकिन यो जो फैसला है यो अच्छा है, सही है, क्या गलत है?
ये गलती है, इसके लिए इन्होंने अभी तक कोई क्लियर नहीं किया ना, डिसीजन इनका फैल है, इस
हाँ फेल है बिल्कुल। अच्छा कुछ लोग इसे हिंदुत्व से जोड़े हैं कि भाई नहीं काटने ना तो काटी रुक रही, कुछ नहीं रुक रहा, इससे सिर्फ परेशान हुए किसान।
परेशान किसान है इससे।
सारी सारी रात जाग गए। देखो इस तरह बैठे, एक बंदर की तरह वो बैठा वहां किसान कि मेरे खेत में ना बढ़ जा, एक फावड़ा डंडा ले वहां खड़ा, एक आप अब भाग के आए,
अभी ट्वेल्व पे बैठा था, वहाँ से देख रहा था जब
देख रहे थे। तो बहुत बड़ी परेशानी में किसान पहुंच गया। इतनी बड़ी दिक्कत है यार कि इससे निकलना बहुत मुश्किल है, और नुकसान इतना है कि ये तो बिल्कुल ख़त्म कर दें खेत। अब देखो दो एक घंटे में ही मुझे लगा उजाड़ दिया सारा का सारा,
उजाड़ दिया सारा, काटने के लायक भी नहीं है।
काटने के लायक भी नहीं छोड़ा। तो आप सबके क्या विचार है किसान भाइयों, इसमें मुझे ज़रूर जो है कमेंट में बताएं। धन्यवाद।